क्या आपको पता है आखिर क्यों काटा था भगवान परशुराम ने अपनी माता का गला? भगवान परशुराम श्री हरि के छठे अवतार थे। वे माता रेणुका और ऋषि जमदग्नि के पंचवें पुत्र थे। एक बार माता रेणुका नदी के पास जल भरने के लिए गई थी, जहां उन्हें एक सुंदर राजकुमार खेलते हुए दिखे, जिसे देखकर उनका मन मोहित हो गया था और वो नदी किनारे बैठी रह गई। वे ये भी भूल गए कि उनके पति उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। जब वे वापस आश्रम आई, तब ऋषि जमदग्नि ने अपने दैवीय शक्ति से सब ज्ञात कर लिया था और उन्होंने क्रोध में आकर अपने बेटों को आदेश दिया कि वे अपनी माता का वध कर दे, लेकिन उनके चारों पुत्रों ने मना कर दिया। केवल परशुराम ने अपनी पिता की आज्ञा का पालन किया और अपनी मां का सर काट कर वध कर दिया। इसे देखकर ऋषि जमदग्नि बड़े प्रसन्न होते हैं और उनको इच्छा अनुसार वर देने की बात करते हैं। तब परशुराम ने वर में अपनी माता का जीवन मांगा और ये भी मांगा कि उनकी माता को इस घटना का स्मरण न रहे।